नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको बताने वाला हूँ टॉयलेट्स के बारे में जो थ्री मेजर direction है जहाँ पर toilet नहीं होने चाहिए। अगर ये वहाँ पर होते हैं तो हम लाइफ में स्टेबल नहीं हो पाते हैं, हमारे पास में अपॉर्चुनिटीज़ कम आते हैं या और हमारे पास में पैसा नहीं टिक पाता है, अनवांटेड एक्सपेंसेस होते हैं। तो इस टाइप से ये तीन ऐसी कौन सी दिशाएँ हैं जहाँ पर toilet नहीं होना चाहिए और अगर वहाँ पर है तो उसको हम क्या रेमेडी कर सकते हैं, किस प्रकार से रेमेडी कर सकते हैं, ये सभी चीज़ें इस वीडियो में हम देखेंगे। दोस्तों टॉयलेट्स जो है, जैसे मैंने ऑलरेडी मेरे पहले कुछ वीडियो में बताया है कि टॉयलेट्स एनर्जीज ड्रेन आउट करते हैं, इसलिए अगर ये इस प्रकार के जोन में है कि जहाँ पर निगेटिव एनर्जी है या फिर जो एनर्जी हमें ज़्यादा प्रमाण में नहीं चाहिए, इस प्रकार के जो साउथ साउथ वेस्ट या वेस्ट नॉर्थ वेस्ट ये जो जोन है वहाँ पर है तो टॉयलेट्स ठीक है, वो हमें प्रॉब्लम नहीं करते हैं। इसके बारे में मैंने जो पहले वीडियोस बनाए हैं, ये कुछ वीडियोस है जैसे टॉयलेट्स के बारे में बहुत इजी रेमेडीज है इस वीडियो में मैंने बताए हैं। ये सभी जो चार पांच वीडियोस है सभी के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, तो प्लीज़ वीडियोस गो थ्रू कीजिएगा, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसमें मिलेगी डिटेल्ड एक एक direction का। तो ये सभी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो आप एक बार देख सकते हैं। जो तीन मेजर direction है आज हम बात करने वाले हैं टॉयलेट्स के बारे में, उसमें सबसे पहली जो मेजर direction है वो है नॉर्थ। नॉर्थ इसलिए दोस्तों क्योंकि नॉर्थ जो है, नॉर्थ direction हमें अपॉर्चुनिटीज देती है लाइफ में। आपका बिजनेस हो, आप जॉब करते हो या फिर कुछ भी आप काम कर रहे हो, हर एक चीज़ में हमें अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलेंगे तो हम प्रोग्रेस करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, हम स्टैग्नेंट हो जाएंगे। यानी कि अगर आपको आगे बढ़ना है, प्रोग्रेस चाहिए तो कुछ अपॉर्चुनिटी चाहिए, तो वो हमें प्रोवाइड करती है नॉर्थ direction यानी उत्तर दिशा। अब ये उत्तर दिशा हमें अपॉर्चुनिटीज़ देती है, लेकिन लेकिन अगर यहाँ पर toilet आता है तो क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर अगर toilet आएगा तो आप समझिए आपने कोई घर परचेस किया है, वहाँ पर जो toilet है वो नॉर्थ direction में है। नॉर्थ direction में होने की वजह से समझिए आपको स्टार्टिंग में इतना इम्पैक्ट नहीं आएगा, लेकिन धीरे धीरे आप जिस जॉब में है आप वहाँ से निकल नहीं पाओगे। अगर आपको नया अपॉर्चुनिटी चाहिए, मार्केट में निकलना है तो आपको हार्ड हो जाएगा वहाँ से निकलना, नए अपॉर्चुनिटीज़ ओपन करना, नए अपॉर्चुनिटीज़ के डोर ओपन करना। अगर नॉर्थ में toilet है, नॉर्थ की एनर्जी ड्रेन आउट हो रही है तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। अभी नॉर्थ में अगर toilet है तो उसको हम कैसे ब्लॉक करेंगे, कौन से कलर से ब्लॉक करेंगे, ये सब चीज़ें हम देखने वाले हैं। लेकिन इसके बाद में जो direction है जहाँ पर toilet नहीं होना चाहिए। अब तो हमने अपॉर्चुनिटीज वाला नॉर्थ direction देखा है, यहाँ पर toilet नहीं होना चाहिए, ये तो आपको समझ में आ गया। अभी इसके बाद में जो direction है वो है साउथ ईस्ट direction, यानी कि आग्नेय कोण। आग्नेय कोण में toilet इसलिए नहीं होना चाहिए दोस्तों, आग्नेय कोण जो है वो सिर्फ अग्नि के रिलेटेड नहीं होता है, ये कैश लिक्विडिटी यानी कि आपके पास में जो हार्ड कैश है ये उसके रिलेटेड भी होता है। बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों का इनकम है, सब कुछ है, लेकिन सेविंग्स नहीं कर पाते हैं, इसलिए क्योंकि वो जो भी पैसा निकाल कर लाते हैं, हार्ड कैश रखते हैं साथ में, वो पूरा खर्चा हो जाता है और फिर से हार्ड कैश निकालना पड़ता है, वो पूरा खर्चा। और कहते हैं कि यार मेरे ना वॉलेट में पैसा ही नहीं टिकता है या मेरे पर्स में पैसा ही नहीं टिकता है। तो ये जो है, अगर आपका एग्जैक्ट साउथ ईस्ट के एक्सेस में toilet है तो आपको कैश लिक्विडिटी ये सब प्रॉब्लम आएंगे। यहाँ पर फायर रिलेटेड इश्यूज तो आते ही है, लेकिन यहाँ पर आपको कैश के रिलेटेड भी प्रॉब्लम्स आएंगे। अभी ये एग्जैक्ट साउथ ईस्ट है, अगर आपका toilet east south east zone में है तो वो चल सकता है क्योंकि वो एंजाइटी जोन है। ईस्ट साउथ ईस्ट जो है वो ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच में आता है। एंजाइटी जोन में कभी-कभी एनर्जीज ड्रेन आउट होती है तो वो अच्छा भी माना जाता है, वहाँ पर washing machine भी अच्छी होती है तो वहाँ पर चलेगा, लेकिन साउथ ईस्ट में नहीं। शायद आपका प्लॉट जो है वो रेक्टेंगल हो सकता है या कुछ और शेप है, यानी कि कुछ कट है या फिर कुछ ऐसा, और आपका साउथ ईस्ट कुछ, आप अगर compass से देखोगे रेक्टेंगल में कुछ ऐसा दीवार पे आएगा, लेकिन आपको जो एग्जैक्ट एक्सेस है यानी कि compass लेके देखिए, वो अगर यहाँ पर आ रहा है तो आपका एग्जैक्ट एक्सेस यहाँ पर पकड़िए, वो कॉर्नर में आ रहा है तो कॉर्नर में, जहाँ पर भी साउथ ईस्ट आएगा तो वो साउथ ईस्ट अगर toilet वहाँ पर आ रहा है तो आपको कैश के रिलेटेड इश्यूज आएंगे। ठीक है, अभी इसका भी ब्लॉक करने का प्रोसीजर हम देखेंगे। उसके पहले हम देखेंगे कि जो नेक्स्ट direction है जहाँ पर toilet नहीं होना चाहिए वो है साउथ वेस्ट यानी नैऋत्य कोण। दोस्तों नैऋत्य कोण में toilet नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोग कहते हैं नैऋत्य कोण में हमें तो कहा है कि वहाँ पर toilet होना चाहिए, नैऋत्य कोण में अच्छा होता है। दोस्तों toilet नैऋत्य कोण में अच्छा नहीं होता है। अगर आप मेरा इसके पहले वाला toilet का वीडियो देखोगे, जो मैंने स्टार्टिंग में वीडियोस बताए उसमें से पहला वीडियो जो है वो अगर आप देखोगे उसमें मैंने क्लियरली बताया है जो यहाँ पर साउथ साउथ वेस्ट direction आता है, यानी कि साउथ और साउथ वेस्ट के बीच में जो आता है वो साउथ साउथ वेस्ट direction, और वहाँ पर toilet चलता है। Toilet साउथ वेस्ट में नहीं चाहिए, इसका रीज़न ये है, इसको मेजर इसलिए कहा है क्योंकि ये स्टेबिलिटी का direction है। यहाँ पर अगर एनर्जी ड्रेन आउट होती है तो जिसको हम कहते हैं कि चीज़ें स्टेबल होना या स्टेबल होने के बाद वो बढ़ना, ये चीज़ें ऐसे होना बंद हो जाएगा। आपको स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, हमेशा मन में कुछ ना कुछ डर लगा रहेगा। तो इस प्रकार की चीज़ें साउथ वेस्ट की वजह से होती है। जो फैमिली का मेन रहेगा उसका फैमिली पे इतना होल्ड नहीं रहेगा। बहुत सारे फैक्टर्स है साउथ वेस्ट यानी नैऋत्य कोण जो है उसके रिलेटेड, इसलिए साउथ वेस्ट जो है यहाँ पर toilet नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको कहा है तीन मेजर direction, तो सबसे पहले है नॉर्थ, बाद में साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट। ये तीन जगह पे आपको toilet नहीं बनाना है, ये ध्यान में रखना है। अभी इसके लिए रेमेडीज क्या करना है, सबसे पहले जो नॉर्थ direction है, नॉर्थ direction के लिए हम क्या रेमेडीज कर सकते हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले रेमेडीज कैसे करना है ये देखते हैं। अगर आपका इंडियन toilet है तो उसको आपको इस प्रकार से, या तो आप कलर का डायरेक्टली एक पट्टा यहाँ पर मार सकते हो, लेकिन वो मिनिमम चार इंच चौड़ा होना चाहिए इस प्रकार से, या फिर डायरेक्टली कलर टेप मिलते हैं वास्तु के, आप अमेज़न पे सर्च कर सकते हो, किसी भी वेबसाइट पे सर्च करते हो कलर टेप मिलते हैं, तो वो भी यहाँ पर लगा सकते हो। तो कौन सी direction के लिए कौन सा लगाना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसी प्रकार से जैसे इंडियन toilet को चारों तरफ से आप टेप लगा सकते हो, तीन तरफ से भी लगा सकते हो। पिछली दीवार को डायरेक्ट आप ये और ये दो एज है वो डायरेक्टली दीवार को लगा दीजिए, चौथा करने का जरूरत नहीं है, लेकिन चारों तरफ से भी कर सकते हो। अभी इसमें सेकंड रेमेडी ये होती है कि मेटल की, लेकिन दोस्तों मेटल रेमेडी के लिए एग्जैक्ट जो है आपके इधर का वास्तु देख के फिर सजेस्ट कर सकते हैं कि आ, मेटल जो है आपका कौन सा एक्सेस में toilet आ रहा है उसके हिसाब से वो बोल सकते हैं मेटल कौन सा है। अभी आ, जो वेस्टर्न toilet है, वेस्टर्न toilet में आप कलर टेप जो लगा सकते हो इस प्रकार से आपको फ्लोरिंग पे लगाना है तीनों साइड से। अगर ये वॉल माउंटेड है तो आप इसके नीचे जो टाइल्स है या कुछ प्लास्टिक का कारपेट टाइप आप इस कलर का भी डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि नॉर्थ direction में किस कलर की रेमेडी हमें करना है। दोस्तों कलर मैंने यहाँ पर दिया है, ये है ग्रीन कलर। अगर नॉर्थ में आपका toilet आ रहा है तो आपको उसको ग्रीन कलर से रेमेडी करना है, जैसा मैंने अभी बताया है। तो ग्रीन कलर यहाँ पे आपको परफेक्ट रिजल्ट दे देगा। इसके बाद में जो आता है south east, exactly south east में है तो उसको हम रेड कलर से रेमेडी करेंगे। जो रेड कलर का टेप आता है वो यहाँ पर लगा सकते हैं। अगर आपका ईस्ट साउथ ईस्ट या साउथ ईस्ट ऐसा दोनों जोन कवर कर रहा है तो उसको आप ग्रीन टेप भी यूज कर सकते हो, लेकिन रेड टेप यहाँ पर एग्जैक्टली साउथ ईस्ट में आपको रेड टेप यूज करना है।
इसके नेक्स्ट जो आता है साउथ वेस्ट, जहाँ पर toilet नहीं होना चाहिए। साउथ वेस्ट में जो रेमेडी हमें करना है वो करना है येलो कलर से। येलो कलर का टेप आपको toilet को इस प्रकार से लगाना है जैसा मैंने यहाँ पे दिखाया है। इस प्रकार से अगर आप रेमेडी करोगे तो ये जो टॉयलेट्स है, ये toilet का दोष कम हो जाएगा और इसके आपको मतलब जो निगेटिव रिजल्ट्स है वो निगेटिव रिजल्ट्स मिलना बंद हो जाएगा। इस प्रकार से आप ये दोष का जो इम्पैक्ट है वो कम कर सकते हो। दोस्तों, ये तीन direction मेजर मैंने इसलिए कहा है क्योंकि लाइफ में अपॉर्चुनिटी ज़रूरी है, कैश भी ज़रूरी है और स्टेबिलिटी भी ज़रूरी है। डायरेक्शंस तो सभी ज़रूरी है, लेकिन उसमें से कुछ प्रोफेशनल लाइफ रिलेटेड मैंने कुछ सोच के ये तीन दिशाओं का आपको एक रेमेडी बताया। सभी दिशाओं को बताने जाऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, उसके लिए मैं और भी वीडियो बनाऊंगा। आप मेरे वीडियोस प्लीज़ देखते रहिए। आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और वो सब्सक्राइब बटन के साइड में जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए ताकि आपको जो मेरे वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूँ उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, मेरे वीडियोस प्लीज़ वॉच कीजिएगा। आप वॉच करोगे, मुझे व्यूज़ मिलेंगे तो मुझे और मोटिवेशन मिलेगा कि मैं आपके लिए और भी वीडियोस डालता रहूँ। आपके दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि मेरे सब्सक्राइबर्स भी बढ़ते रहे। आप भी सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जो वीडियोस मैंने रेफरेंस के लिए दिए हैं टॉयलेट्स के और रेमेडीज़ के, वीडियो के स्टार्टिंग में या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वो सभी के लिंक्स है, तो वो भी आप प्लीज़ एक बार देखिए, उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। मैंने उधर और एक चैनल का लिंक दिया है कविता's किचन, वो भी प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके सपोर्ट की आशा रहेगी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।